हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक और मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ data structures and algorithm की ब्रांड न्यू सीरीज के अंदर, जिसका नाम है नमस्ते D S A. तो दोस्तों हमारे साथ बने रहिए क्योंकि हम लोग बेसिक से लेके एडवांस तक पूरा data structures एकदम अच्छे से कवर करने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा कि अगर आपने सी, सी प्लस प्लस या फिर जावा इनमें से कोई भी लैंग्वेज कर रखी है तो आप लोग इस कोर्स को बड़े आराम से कर सकते हैं। अगर आपको सी में थोड़ी सी दिक्कत होती है तो मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि हमारे चैनल पे हमने पहले की हमने पहले ही एक बढ़िया प्लेलिस्ट बनाई रखी है, तो आप लोग वो प्लेलिस्ट को ज़रूर चेकआउट कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि हम लोग इस सीरीज़ के लिए Visual Studio Code J I D use करने वाले हैं कोडिंग के लिए। तो अगर आपने ये इंस्टॉल नहीं की तो मैंने इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बनाया है, वो आप लोग देख सकते हैं और बड़े आराम से विंडोज़ या फिर लिनक्स में उसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी स्टार्ट करते हैं हमारी सीरीज के फर्स्ट एवर वीडियो को। तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं background for analysis of algorithm. तो दोस्तों किसी भी एल्गोरिदम को एनालाइज करने से पहले हमें क्या क्या चीज़ें ज़रूरी होती है वो हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं। Given a value of n, write a function to find sum of first n natural numbers. ठीक है, हमें क्या किया है तो हमें एक n की वैल्यू दी है और हमें क्या करना है तो फर्स्ट एन नेचुरल नंबर की सम प्रिंट करनी है। तो दोस्तों देखो हमारा इनपुट में क्या है तो इनपुट है फाइव, तो हमारे फर्स्ट फाइव नेचुरल नंबर की सम आती है फिफ्टीन। हमें पता है कि हमारे जो नेचुरल नंबर है वो वन से स्टार्ट होते हैं। तो देखो दोस्तों one plus two plus three plus four plus five, इनकी वैल्यू हमें क्या मिल रही है, फिफ्टीन मिल रही है। आप लोग देख सकते हैं फाइव प्लस फोर नाइन होता है, nine plus three twelve, twelve plus twelve, twelve plus two होता है फोर्टीन और फोर्टीन प्लस वन फिफ्टीन। तो इस प्रकार हमारा आउटपुट फिफ्टीन आ रहा है। तो दोस्तों ये वाला प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए हमारे पास दो तीन एल्गोरिदम्स हैं। यहाँ पे मैंने दो एल्गोरिदम लिए हैं जिन्हें कि हम लोग कंपेयर करेंगे। अब देखो दोस्तों फर्स्ट वाला जो एल्गोरिदम है वो बड़ा ही सिंपल एल्गोरिदम है। देखो वो n as a parameter ले रहा है और हमें रिटर्न क्या कर रहा है तो n into n plus one by two. ठीक है, ये फॉर्मूला है फर्स्ट n natural number की सम प्रिंट करने का। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा फर्स्ट एल्गोरिदम देखो क्या कर रहा है तो n into n plus one by two हमें रिटर्न कर रहा है। अभी देखो दोस्तों n की वैल्यू है फाइव, फाइव प्लस वन कितना होता है सिक्स होता है, सिक्स बाई टू। तो इसका वैल्यू कितना आएगा तो देखो फाइव इंटू थ्री हो जाएगा ये, और इसकी वैल्यू हमें फिफ्टीन मिल जाएगी। तो दोस्तों ये हमारा फर्स्ट एल्गोरिदम है जो हमारा आंसर एकदम अच्छे से करेक्ट दे रहा है। अब दोस्तों सेकेंड वाला एल्गोरिदम हम लोग देख लेते हैं। तो दोस्तों सेकेंड एल्गोरिदम कुछ इस प्रकार का है, आप लोग देख सकते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या कर, हमें दिया है कि सम की वैल्यू हमें जीरो दी है। तो देखो सम की वैल्यू यहाँ पे उस, उन्होंने दी है जीरो। अब देखो हम लोग क्या कर रहे हैं, तो सिंपली एक फॉर लूप लगा रहे हैं, आई की वैल्यू वन से लेकर एन तक चलाएंगे और सम में वैल्यू ऐड करते जा रहे हैं। अब देखो दोस्तों हमारे पहले सम की वैल्यू कितनी है, जीरो है। अब देखो सम जीरो प्लस आई की वैल्यू है वन, तो हमारा आउटपुट क्या आएगा, वन आएगा। ऐसे ही जब सेकेंड इटरेशन होगी, आई की वैल्यू जब हो जाएगी टू, तो वन प्लस टू होगा थ्री। थर्ड इटरेशन में देखो आई की वैल्यू हो जाएगी थ्री, तो देखो थ्री प्लस थ्री हो जाएगा सिक्स। अब देखो आई की वैल्यू हो गई है four, sum equal six plus four कितना होता है, टेन होता है। और जब लास्ट इटरेशन होगी, जब आई की वैल्यू हो जाएगी फाइव, तो देखो टेन प्लस फाइव हो जाएगा फिफ्टीन। अब आई की वैल्यू कितनी है, आई की वैल्यू है सिक्स, लेकिन देखो i is equal to six के लिए यहाँ पे हमारी कंडीशन ये जो लिखी है मैंने, ए वाली कंडीशन हो जाएगी फॉल्स, क्योंकि देखो हमारा जो सिक्स है वो less than equal to five नहीं रहेगा, तो यहाँ पे वो ब्रेक कर जाएगा और हमारे सम की वैल्यू यानी हमें फिफ्टीन प्रिंट करके दे देगा। तो इस प्रकार हमारा सेकेंड वाला एल्गोरिदम भी हमें आउटपुट दे रहा है। अब दोस्तों समझने वाली बात यहाँ दोनों एल्गोरिदम में यही है कि देखो दोस्तों ये एल्गोरिदम है ये कांस्टेंट वर्क कर रहा है। अब ये कांस्टेंट वर्क कैसे कर रहा है, देखो n की वैल्यू मैंने फाइव डाली तभी भी ये जो है n into n plus one by two ये स्टेटमेंट एक ही बार एग्जीक्यूट हुआ। अगर मैं n की वैल्यू थाउजेंड डालूंगा तभी भी ये ये जो स्टेटमेंट है एक ही बार एग्जीक्यूट होगा। तो ये क्या कर रहा है, ये कांस्टेंट टाइम ले रहा है, ठीक है, ये ले रहा है कांस्टेंट टाइम। तो अब दोस्तों बात करते हैं सेकेंड वाले एल्गोरिदम की। तो देखो अगर मैं n की वैल्यू फाइव डाल रहा हूँ तो एल्गोरिदम कितनी बार चल रहा है, ये जो अंदर वाला सम प्लस इक्वल्स आई ये जो स्टेटमेंट है ये भी पांच बार चल रहा है। अगर मैं n की वैल्यू मान लो हंड्रेड डालूंगा तो वो स्टेटमेंट भी हंड्रेड टाइम एग्जीक्यूट होगा। तो दोस्तों ये जो एल्गोरिदम है वो डिपेंड है किस पे, n की वैल्यू पे टोटली डिपेंडेंट है। तो, तो इसे एनालाइज करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, इसे फंक्शन के रूप में लिखेंगे। तो दोस्तों मैं क्या करता हूँ, देखो हमारा जो फर्स्ट वाला फंक्शन है उसे मैं एफ वन से डिनोट करता हूँ और मान लो उसकी वैल्यू टेन ले लेता हूँ, ठीक है। वो टेन सेकेंड ले रहा है एग्जीक्यूट होने में, क्योंकि वो कांस्टेंट टाइम ले रहा था, तो कांस्टेंट टाइम को मान लो मैंने टेन ले लिया। अब देखो दोस्तों हमारा जो सेकेंड वाला एल्गोरिदम है वो n पे डिपेंडेंट है, तो मान लो मैंने उसे टू एन लिया और तो वो कुछ कांस्टेंट ऑपरेशन भी परफॉर्म कर रहा था। जैसे देखो सम को उसने इनिशियलाइज किया, रिटर्न सम को रिटर्न किया, तो ये जो वर्क कर रहा है वो भी कांस्टेंट टाइम में कर रहा है, तो वो कांस्टेंट टाइम मान लो मैंने थोड़ा सा कम यानी फाइव मान लिया। अब दोस्तों हमें क्या करना है, तो ये दो एल्गोरिदम को कंपेयर करना है, ठीक है। तो हम लोग कंपेयर कैसे करेंगे? तो दोस्तों कंपेयर करने के लिए हमारे पास एक मेथड होता है जिसे हम लोग बोलते हैं एसिम्प्टोटिक एनालिसिस बोलते हैं। अब दोस्तों मान लो आपने जो प्रोग्राम रन किया है वो आपने स्लो मशीन पे किया है, ठीक है। ये जो प्रोग्राम आपने रन किया है वो स्लो मशीन पे किया है और हम आपकी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज भी स्लो है, और आपके दोस्त ने जो रन किया है वो मान लो फास्ट मशीन पे किया है और साथ ही साथ उसकी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जो है वो भी फास्ट है। तो दोस्तों इसका उसे एडवांटेज मिलेगा क्योंकि आपके फ्रेंड का एल्गोरिदम आपसे पहले रन हो जाएगा। तो दोस्तों आपका फ्रेंड क्या बोलेगा कि भाई मेरा एल्गोरिदम तेरे से बेटर है। तो हमें ये प्रूव करना है कि आपके फ्रेंड से आपका एल्गोरिदम अच्छा है। अब हम लोग वो कैसे करेंगे? तो दोस्तों जब हम लोग एसिम्प्टोटिक एनालिसिस करते हैं तब हमारा जो एसिम्प्टोटिक एनालिसिस होता है वो आपका एल्गोरिदम, ठीक है, आपकी मशीन स्लो है या फास्ट है, आपकी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कौन सी है, इस पर डिपेंड नहीं करता। क्योंकि हम लोग एसिम्प्टोटिक एनालिसिस में क्या करते हैं कि हमारे जो हाईएस्ट ग्रोइंग टर्म है उसे हम लोग कंसिडर करते हैं। अब वो कैसे करते हैं वो मैं आपको यहाँ पे ग्राफ की सहायता से अभी बता देता हूँ। तो दोस्तों मान लो ये हम लोग यहाँ पे ग्राफ ड्रॉ करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे जो नीचे वाला, ठीक है, ये एक्सिस है, ये है, इसमें हम लोग क्या करेंगे तो इसमें हम लोग इनपुट दे देंगे, ठीक है। एक्स एक्सिस है जे, इस पे हम लोग इनपुट लेंगे और साथ ही साथ हमारे जो वाई एक्सिस है इस पे हम लोग टाइम लेंगे, ठीक है। तो हमारा जो फर्स्ट वाला एल्गोरिदम है वो हम लोग कंसीडर करते हैं। तो वो एल्गोरिदम देखो कांस्टेंट टाइम लेता है, ठीक है, कांस्टेंट टाइम ले रहा है क्योंकि दोस्तों आपका एल्गोरिदम एन पे डिपेंडेंट नहीं है। लेकिन वहाँ पे दोस्तों आपके दोस्त का एल्गोरिदम जो है एन पे डिपेंडेंट है, तो दोस्तों वो ऐसे लीनियर टाइम लेगा। अब वो लीनियर टाइम क्यों ले रहा है कि जैसे आपका इनपुट साइज बढ़ेगा वैसे वैसे आपके एल्गोरिदम को रन होने का टाइम भी बढ़ जाएगा। तो दोस्तों बेशक ये जो छोटी वैल्यूज है एन की, ठीक है, इनपुट की छोटी वैल्यूज के लिए आपके फ्रेंड का एल्गोरिदम बेटर है, लेकिन देखो दोस्तों ये पॉइंट के बाद आपका एल्गोरिदम आपके फ्रेंड से बहुत बढ़िया परफॉर्म कर रहा है। तो दोस्तों इस तरह से आप लोग उसे बता सकते हैं कि भाई मेरा एल्गोरिदम तुझसे बड़ा अच्छा परफॉर्म कर रहा है। तो दोस्तों आप लोग बोलोगे कि भाई कौन सी एन की वैल्यू होगी जिसके लिए जिसके बाद मेरा एल्गोरिदम एकदम अच्छे से परफॉर्म करेगा। तो दोस्तों हमें देखो कंडीशन क्या है, तो देखो हमारा जो टू एन प्लस फाइव है वो कब ग्रेटर देन टेन है, ठीक है, यही फाइंड करना है। क्योंकि देखो दोस्तों ये पॉइंट के बाद जो मैंने हाईलाइट किया है, ये पॉइंट के बाद ये जो एल्गोरिदम है टू एन प्लस फाइव वाला, ये वाला, ये टेन से बड़ा है, तो हमें यही निकालना है कौन सी एन की वैल्यू के लिए टू एन प्लस फाइव ये एल्गोरिदम टेन से बड़ा है। तो देखो मैं क्या करता हूँ, टू एन यहाँ पे रखता हूँ और टेन माइनस फाइव कितना आता है फाइव, और अगर मैं एन की वैल्यू यहाँ पे निकालूँ तो अप्रोक्सीमेट, ठीक है, ग्रेटर देन आएगी टू पॉइंट फाइव, तो इंटीजर वैल्यू के लिए मैं मान लेता हूँ थ्री। तो दोस्तों आपका फ्रेंड अगर तीन से नीचे वाले इनपुट ले रहा है, ठीक है, अगर इनपुट की साइज अगर थ्री से कम है तो आपके फ्रेंड का एल्गोरिदम आप लोग देख सकते हैं बेटर परफॉर्म कर रहा है। लेकिन जैसे जैसे इनपुट की साइज बढ़ेगी, यानी अगर आपने टेन हंड्रेड ले लिया तो आपका एल्गोरिदम अच्छे से परफॉर्म करेगा, क्योंकि दोस्तों आपका एल्गोरिदम जो है वो कांस्टेंट टाइम ले रहा है, लेकिन आपके दोस्त का टाइम जैसे जैसे इनपुट बढ़ रहा है वैसे वैसे टाइम भी बढ़ रहा है। तो हम लोग बोल सकते हैं कि जो कांस्टेंट टाइम वाला एल्गोरिदम होता है वो हमेशा बेटर होता है, क्योंकि दोस्तों हम लोग जो एन की वैल्यू कंसिडर करते हैं कभी भी टेन ट्वेंटी ऐसी छोटी वैल्यूज कंसिडर नहीं करते। हम लोग एन की वैल्यू जो है एन की वैल्यू जो है टेंड्स टू इनफाइनाइट, यानी बहुत बड़ी वैल्यूज कंसिडर करते हैं। तो अगर मान लो बहुत बड़ी वैल्यू मान लो मैंने वन, ठीक है, टेन थाउजेंड भी ले ली, तो देखो टेन थाउजेंड यहाँ पे कहीं तो आएगा, तो आपका एल्गोरिदम तो तीन के बाद अच्छे से परफॉर्म कर रहा है, तो टेन थाउजेंड के लिए तो हमेशा अच्छे से परफॉर्म करने वाला है, क्योंकि जैसे जैसे इनपुट साइज बढ़ रही है वैसे वैसे आपके एल्गोरिदम में कोई भी इफेक्ट नहीं हो रहा। तो दोस्तों इसे हम लोग मैथमेटिकली भी प्रूव करेंगे नेक्स्ट वीडियो में कि किस प्रकार हम लोग एसिम्प्टोटिक एनालिसिस करते हैं, किस प्रकार हम लोग किसी भी एल्गोरिदम का हाईएस्ट ग्रोइंग टर्म निकालते हैं, ठीक है, जो ज़्यादा इफेक्ट करता है आपके टाइम पे, तो वो हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक ज़रूर कर देना यार, बहुत मेहनत से हम लोग वीडियोस बना रहे हैं, ठीक है। आपको ये फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है, आपको सिर्फ क्या करना है, आपके जितने भी दोस्त हैं उनके साथ आपको शेयर करना है, ठीक है। फर्स्ट एक दो लेक्चर है वो थोड़े से थ्योरेटिकल कंसेप्ट है, ठीक है, समझने में थोड़ी सी दिक्कत होगी, लेकिन दोस्तों उसके बाद जब हम लोग कोडिंग करेंगे तब आपको बड़े आराम से समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों आपको सिंपली क्या करना है, लाइक और कमेंट कर देना है और साथ ही साथ आपके दोस्तों के साथ इसे शेयर करना है। ये पी पी टी भी मैं आपको शेयर कर दूंगा, तो इसकी चिंता आप बिल्कुल मत करना। तो आपको अगर दो एल्गोरिदम दिए हैं और दोनों एल्गोरिदम में कौन सा एल्गोरिदम बेस्ट है ये आपको अगर मैथमेटिकली प्रूव करना है तो ये हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो यार हमारे साथ बने रहिए। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर देना यार, क्योंकि ये सीरीज में हम लोग एकदम आग लगा देने वाले हैं। तो दोस्तों मैं मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।